Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi और इस video सीरीज में हम पढ़ रहे हैं Word Power Made Easy by Norman Lewis. तो ये किताब का ये जो आपका सेशन है जिसको आप देखना शुरू कर चुके हैं, ये आखिरी सेशन है। This is the last session in this particular series. इसमें हम बात कर रहे हैं Word Power Made Easy की। हमने अभी तक Word Power Made Easy के 45 से 44 सेशंस कवर कर लिए हैं। इसमें हम 45, 46 लास्ट टू सेशंस की बात करने वाले हैं and we are going to wind up the book now. And the most important thing जो आपको ध्यान देनी है वो ये जो मैं बार बार हर सेशन में दोहरा रहा हूं कि नंबर वन, आपको किताब खरीद के पढ़ना चाहिए। Videos are more than sufficient. Videos में मैंने जितना संभव हो सकता है कवर करने की पूरी कोशिश की है, फिर भी आपको एक बारी किताब पढ़ना चाहिए। मैं नहीं चाहता कि आप लोग आलसी बने और खुद से पढ़ाई बिल्कुल बंद कर दें, जो कि आप लोगों में से ज्यादातर लोगों ने कर दिया। वीडियो देख के पढ़ाई होती है, तो किताब जरूर खरीदो। दूसरी चीज, इससे आपका vocabulary का बेस बहुत अच्छा बनता है, बेसिक बहुत अच्छा सीखते हो आप। लेकिन सिर्फ ये सफिशिएंट नहीं है, इसके बाद आपको ब्लैक बुक से या किसी भी अदर बुक से या हमारे ही जो हमारा ऐप पे जो हमारा कोर्स है उससे आपको वोकैब जरूर याद करनी चाहिए। ठीक है, मैं आशा करता हूं आप लोग इतना काम कर रहे होंगे और फिर ये वीडियोस आप देख रहे होंगे। ठीक है, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लीजिए। आप अगर CGL का Maths का crash course करना चाहते हैं वो आप देख सकते हैं। इंग्लिश ग्रामर का पूरा crash course अवेलेबल है, GK का अवेलेबल है, Job Descriptions वगैरह अवेलेबल है। इसके अलावा करंट स्टैटिक GK की ये आपकी pdf है, इसे डाउनलोड कर सकते हो। कंप्यूटर की पूरी pdf है, ये डाउनलोड कर सकते हो। हंड्रेड मंथली करंट अफेयर्स हैं, Word Power Made Easy की ये पूरी प्लेलिस्ट है, आप जाकर देख सकते हो। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। rbelearning.com ये हमारा आ, हमारी वेबसाइट है, वहां से आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस कर सकते हैं, परचेज भी कर सकते हैं मॉक टेस्ट। ऑफिसर्स बैच है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आप इसे परचेज कर सकते हैं। एंड बाकी अदर कोर्सेज भी हैं जिन्हें भी आप परचेज कर सकते हैं। ठीक है, हम आज के सेशन में बात करने वाले हैं how to talk about a variety of personal characteristics. Before we move to this particular chapter, हम जैसा कि हर video में करते हैं, जो पिछले video में पढ़ा है उसका क्विक रिवीजन करने वाले हैं। बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं कि इतना जल्दी जल्दी क्यों पढ़ाते हो, तो बच्चों जल्दी नहीं पढ़ाते हैं। जब आपका शुरुआत का तीन से चार मिनट का video देख रहे होते हो उसमें रिवीजन चल रहा होता है, तो रिवीजन क्विक होता है, बाकी आगे का कंटेंट स्लो ही डिलीवर किया जाता है। तो एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं पिछले पीपीटी से और फिर हम इस सेशन पे आगे बढ़ेंगे। तो एक बार जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। पहला वर्ड हमने नॉस्टैल्जिया पढ़ा था। नॉस्टैल्जिया मतलब पुरानी यादें हो जाता है, जो मिक्स फीलिंग होती है उसको कहते हैं। न्यूराल्जिया जो पेन है उसके लिए आ जाता है। कार्डियाल्जिया हार्ट का पेन हो जाएगा। कार्डियोलॉजी हार्ट की स्टडी, कार्डियोलॉजिस्ट हार्ट का डॉक्टर। कैकोफोनी बुरा साउंड, खराब साउंड के लिए आ जाता है। इसके अलावा हमने पढ़ा है टेलीफोन, आप लोगों सबको पता ही है, कुछ बताना नहीं है। यूफोनी अच्छा, डलसेट मेलिफ्लुअस अच्छा साउंड हो जाता है। इसके अलावा फोनोग्राफ, जो इस मशीन को कहते थे हम फोनोग्राफ। इसके अलावा सैक्सोफोन ये आपका इंस्ट्रूमेंट होता है। जाइलोफोन ये इंस्ट्रूमेंट है। फोनेटिक्स प्रोनाउंस कैसे करना इसके बारे में स्टडी होती है। फोनिक्स भी यही है हमारा। इसके बाद में आ जाता है हमारा कार्निवोरस जो फ्लेश ईटिंग एनिमल्स हैं उन्हें कार्निवोरस कहते हैं। हर्बीवोरस जो होते हैं, जो वेजिटेरियंस हैं उन्हें हर्बीवोरस कहते हैं। ओमनीवोरस जो सब कुछ खा लेते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा वोरेशियस ईटर जो बहुत ज्यादा खाता है, ग्लटन हो जाता है। ओमनीपोटेंट जो सर्वशक्तिशाली है, सर्वशक्तिमान हो जाता है। ओमनीसेंट जो सब कुछ जानता है। ओमनी प्रेजेंट जो हर जगह प्रेजेंट है। इसके बाद में हमने पढ़ा है यूबिकिटस, यूबिकिटस होता है एवरीवेयर। इसके अलावा ओमनीबस जो ऐसी चीज जिसमें सब कुछ अवेलेबल हो, जैसे इंसाइक्लोपीडिया। इसके बाद में आता है का, आपका कार्नेडियन, कार्नेडियन जो फ्लैश के कलर के सेंस में आ जाता है आपका, आप स्टोन्स होते हैं। कार्नल होता है फिजिकल के सेंस में। कार्नेज होता है रेक हैवॉक, बहुत ज्यादा लोगों की हत्या। इसके अलावा रिका इनकारनेशन पुनः पुनर्जन्म के सेंस में आ जाता है। इनकारनेशन अवतार को कहते हैं, इनकारनेट होना। क्लैंडेस्टाइन अफेयर सीक्रेट अफेयर हो जाता है। सो सरप्टिशियस मतलब चुपके से हो जाता है, सरप्टिशियस चुपके से। इसके बाद हमने ये सब पढ़े थे। आफ्टर that आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमने पढ़े हैं 42 में हमने पढ़ा था आपका एनर्वेट मतलब होता है किसी को वीक करना, to make somebody weak. Castigate होता है क्रिटिसाइज करना। इसके बाद में हमने पढ़ा है आपका एबनिगेट, अब और नहीं करेंगे। रिकैपिचुलेट सम अप करना, समराइज करना, जो कि मैं इस समय कर रहा हूँ। वेजिटेट होता है बोर होना। इसके अलावा आ जाता है आपका सिमुलेट मतलब कॉपी हो जाता है किसी चीज की एकदम। और इन इंटीमेट होता है इन्फॉर्म करना या किसी से क्लोज होना। एलिवेट असुआज होता है किसी की दुख परेशानी को कम करना। कमिशरेट होता है आपका टू शो समबडी सिंपैथी वगैरह दिखाना किसी को। इसके अलावा वैसिलेट होता है ऑसिलेट करना, आप डिसाइडेड डिसाइसिव नहीं हो पा रहे हैं आपका। एनर्वेट वीक करना हमने पढ़ लिया था। इसके बाद में हमने पढ़ा है एनर्जी, आप सबको मालूम है। सिनर्जिज्म, सिनर्जी में काम करना, हम और शुभम सर जैसे कर रहे हैं जिस तरीके से। कास्टिगेट होता है क्रिटिसाइज करना किसी को। एबनिगेट अबॉर्ट नहीं करना। सेल्फ अब्निगेशन खुद से आप किसी चीज को मना कर रहे हैं, जैसे अब आप और अल्कोहल नहीं लोगे तो self abnegation that will be called. Negate मतलब निगेटिव सेंस में आता है किसी काम को करने से रोकना। कैप्शन किसी भी पिक्चर की जो ऊपर लिखा जाता है that is called caption. Capital होता है राजधानी के सेंस में। इसके बाद आता है हमारा डीकैपिटेट मतलब किसी का हेड को काट देना। इसके बाद आ जाता है हमारा कैपिटुलम, ये बोन का हेड को कहते हैं। इसके अलावा रिकैपिचुलेट मतलब होता है समरी को रिपीट करना, टू रिपीट और give a summary of what has already been said और डिसाइडेड, ठीक है। इसके अलावा रिकैपिचुलेट होता है किसी के सामने अग्री कर देना, आप बेहेड हो गया, आपने अपना सर झुका लिया, उस सेंस में आ जाता है। इसके अलावा वेजिटेबल आपको मालूम है, इसमें कुछ बताना नहीं है। वेजिटेशन भी पता है, मतलब कहीं के भी जो पेड़ पौधे वगैरह होते हैं उन्हें वेजिटेशन हम कहते हैं। सिमुलेट कॉपी के सेंस में आ जाता है। डिसिमुलेट होता है आपका फीलिंग्स को छुपाना, अपने अपनी फीलिंग्स को छुपाना। डिसेंबल भी वही होता है, फीलिंग्स को छुपाना। इंटीमस, इंटीमेट मतलब किसी से क्लोज रिलेशनशिप में आना। एलिवेट आराम देना किसी को। रिलीव भी आराम के लिए आता है किसी को। एलिवेट होना किसी को ऊपर उठा देना, प्रमोट कर देने के सेंस में आ जाता है। लेविटेट हवा में लटकाने के लिए, कमिशरेट सिंपथाइज करना, वैसिलेट इनडिसाइसिव होना, आप डिसाइसिव नहीं हो पा रहे हो, एम्बिवेलेंस डबल फीलिंग्स है, मिक्स्ड फीलिंग्स हैं आपको किसी के चीज चीज के लिए, ऑसिलेट भी मूव बैक एंड फोर्थ हो जाता है आपका, आप डिसाइसिव नहीं हो पा रहे हो, ठीक है। यहाँ तक का हमने कवर कर लिया था पिछले video में। तो ये जो अभी आप लोग देख रहे होगे ना कि जल्दी जल्दी पढ़ाया, जल्दी जल्दी क्यों पढ़ाया, क्योंकि पिछले video में ये सब हम देख चुके हैं। तो अगर आपको उसको डिटेल में पढ़ना है, पिछला video देखो, बढ़िया पूरा डिटेल में डिस्कशन हुआ है उसमें। हाँ जी, तो हम बात करने वाले हैं talk about a variety of personal characteristics. तो पहला वर्ड है हमारा सीकर। सीकर मतलब है फॉलो करना किसी चीज को, ठीक है, टू फॉलो। और OUS अगर किसी में लग रहा है तो एडजेक्टिव तो बनता ही है, साथ में इसका मतलब है फुल ऑफ, ठीक है। तो वर्ड है ऑब्सिक्वस। ऑब्सिक्वस वर्ड है हमारा ऑब्सिक्वस। ऑब्सिक्वस मतलब trying too hard to please somebody, specially somebody who is important. Obsequious मतलब किसी ऐसा व्यक्ति जो बहुत आवश्यक है, जैसे ये रानी बहुत आवश्यक है तो, तो ये इसको प्लीज करने की कोशिश कर रहा है। तो trying too hard to please somebody, specially somebody who is very important. कोई ऐसा व्यक्ति जो बहुत आवश्यक है उसको प्लीज करने की, इसको खुश करने की सारे प्रयास करना, ठीक। सर्वाइल एटीट्यूड होना, बिल्कुल सर्वेंट की तरह झुक जाना, आप बिल्कुल चमचागिरी करना, ठीक है। इनग्रेशिएटिंग हो जाता है, अनकिचस हो जाता है, साइकोफेंटिक हो जाएगा, फॉनिंग हो जाता है, टोडिंग हो जाता है। टोडी मतलब हो जाता है जो तलवे चाटने वाले सेंस में हो जाएगा, फॉनिंग भी उसी सेंस में आएगा। तो ऑब्सिक्यूस की स्पेलिंग इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, O B S E Q U I O U S, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। ऑब्सिक्यूस मतलब हो जाता है आपका trying too hard to please somebody, specially somebody who is very important. Antonym हो जाएगा डोमिनेटिंग, मतलब डोमिनेट करना। The waiters come hurrying forward with obsequious smile on their faces. मतलब अब वेटर जब आपके पास आता है, क्या लेंगे सर, बिल्कुल सर, यस सर, वो सर। तो जब वेटर आपके पास आ रहा है, ऐसा कर रहा है, तो वेटर को आपसे कोई लगाव नहीं है ना, वेटर आपको जानता है, ठीक है ना, आपका कुछ लग रहा है, लेकिन फिर भी वेटर ऐसे करता है। क्यों करता है? क्योंकि उसको आपको प्लीज करना है, ये उसका जॉब है। It's not always because of tip, but ये उसका जॉब है जस्ट टू प्लीज यू। तो ऑब्सिक्वस स्माइल, समझ गए, ऑब्सिक्वसनेस नाउन हो जाता है। ऑब्सिकीज, अब ये आपका नाउन हो गया obsequies, ceremonies at the funeral, ध्यान रखेंगे। ऑब्सिक्यूज का मतलब हो जाता है आपका सेरेमनीज एट फ्यूनरल, एक फ्यूनरल पे जो सेरेमनीज होती हैं that is obsequies. Burial, burying, entombing, entombment, inhuman, inhumation, interment और इंटरिंग, ठीक है, डिसइंटरमेंट, एक्सह्यूमेशन और अनअर्थिंग। एक्सह्यूमेशन मतलब होता है जैसे कई बार कोर्ट ऑर्डर देते हैं टू एक्सह्यूम द बॉडी, कि डेड बॉडी को कब्र से निकालो, that is exhumation. Hundreds paid their last respects at his obsequies, तो अंतिम संस्कार के लिए ऑब्सिक्यूज हो जाता है।
अगला है सबसीक्वेंट। सबसीक्वेंट मतलब हो जाएगा happening one after the event after the other. Subsequent events, पहले ये हुआ, पहले इंडिया क्वार्टर फाइनल में गई, फिर सेमीफाइनल में गई, फिर फाइनल में गई, ये क्या है? सबसीक्वेंट इवेंट है, एक के बाद एक हो रहे हैं। तो आफ्टर, एंसुइंग, लेटर, पोस्टीरियर, ये सिनोनिम हो जाते हैं। एंटीसीडेंट मतलब पहले का, एंटीरियर पहले का, fore, foregoing, former, precedent, preceding, previous, prior, ये सब हमारे एंटोनिम हो जाएंगे। एंटीसीडेंट मतलब पहले जो हो रहा है, that is antecedent या एंटीरियर, ठीक है। So this will be discussed in subsequent chapters, मतलब आगे आने वाले चैप्टर्स में हम ये चीज डिस्कस करेंगे। तो सबसीक्वेंट मतलब हो जाता है आपका जो बाद में एक के बाद एक इवेंट हो रहे हैं। Sequel, मूवीज का Sequel बनता है, that is called sequel. जैसे एक के बाद एक आता है उसे आफ्टर इफेक्ट, जैसे मिर्जापुर वन आई तो मिर्जापुर वन का टू सीजन टू हो गया तो वो उसका Sequel हो जाता है, इसमें कुछ नहीं है। इसी प्रकार सीक्वेंस, किसी आप मुझे ये चीजों को सीक्वेंस में बताइए, मतलब सबसे पहले क्या हुआ ये बताइए, फिर सेकंड नंबर पे क्या हुआ ये बताइए, थर्ड नंबर पे क्या हुआ ये बताइए, इसे हम सीक्वेंस कह देते हैं, इसमें भी कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है। इसके बाद में आ जाता है हमारा वर्ड क्वेरलस। तो क्वेरल मतलब होता है झगड़ा, ओयूएस मतलब फुल ऑफ। तो कैरुलस, क्वेरलस मतलब हो जाएगा ऐसा व्यक्ति जो बहुत झगड़ालू है, हर समय लड़ने के मूड में रहता है। Somebody who is very complaining and showing that you are annoyed, ठीक है। बहुत ही क्रैबी है, क्रैंकी है, फशी है, ग्राउची है, ग्रम्पी है, ठीक है। श्रू विराडो विक्सन, अगर आप झगड़ालू महिला के लिए कहेंगे तो क्या होगा? विक्सन, विरागो, श्रू, ठीक है, झगड़ालू महिला। Forbearing, long suffering, patient, stoic, tolerant and uncomplaining इसके एंटोनिम हो जाएंगे। He became increasingly dissatisfied and querulous in his old age. वह व्यक्ति अपने ओल्ड एज में बहुत झगड़ालू किस्म का हो गया था, बहुत झगड़ने लगा था। अगला वर्ड है सुपरसिलियस। तो सिलियम मतलब हो जाता है आपका आईलिड, तो सिलियम मतलब आईलिड और सुपर मतलब अब। सुपरसिलियस पर्सन है मतलब बहुत ही झगड़ालू किस्म का व्यक्ति है, ठीक है। Behaving towards other people as if you think you are better than they are, मतलब बहुत ही हॉटी किस्म का व्यक्ति है, बहुत घमंडी टाइप का आदमी है, उसको लगता है कि वह अन्य व्यक्तियों से बेहतर है, कमतर नहीं है, बेहतर है। कैसा होगा? एरोगेंट होगा, अजम्पटिव होगा, बम्शियस होगा, कैवेलियर होगा। अभी मैंने एक मिनट पहले बोल दिया था कि सुपरसिलियस झगड़ालू नहीं, झगड़ालू नहीं, सुपरसिलियस मतलब घमंडी किस्म का व्यक्ति जो ये मान रहा है कि वह व्यक्ति अन्य व्यक्तियों से बेहतर है, इंप्रूव इंप्रूव्ड है, that is called supercilious, ठीक है। चेस्टी है, हॉटी है, घमंडी है, हाई एंड माइटी है, ठीक है। एंटोनिम हो जाते हैं हम्बल, लोई, लोली, मॉडेस्ट है, अनएरोगेंट है, अनप्रिटेंशियस है, ठीक है।
तो her manner is supercilious and arrogant. कैसा है उसका मैनर? सुपरसिलियस एटीट्यूड है और एरोगेंट है, ठीक। तो सुपरसिलियस मतलब हो गया behaving towards other people as if you think you are better than they are. ऐसे बिहेव करना कि जैसे आप मान रहे हो कि वह व्यक्ति अन्य व्यक्ति से बेहतर है, ठीक। तो सुपरसिलियस मतलब हो गया behaving towards other people as if you think they are you are better than they, ठीक है, जैसे उनसे बेहतर है, ठीक। चलिए अगला वर्ड है ऑब्स्टिप्रस, ठीक है। तो स्ट्रेपो मतलब होता है टू मेक नॉइस, शोर मचाना, ठीक है। तो ऑब्स्ट्रीपरस मतलब हो गया, स्पेलिंग्स पे जरूर ध्यान दीजिएगा, इन्हें स्पेलिंग करेक्शन में पूछा जा सकता है। ऑब्स्ट्रीपेरस मतलब हो जाता है noisy and difficult to control, ऐसा व्यक्ति जो नॉइजी है and he is very difficult to control. For example he becomes obstreperous when he is he has had a few drinks. यहाँ पे ये ध्यान दीजिए, देखिए हमने he has had लगा रखा है क्योंकि ये यहाँ पर मेन वर्ब है बच्चों, और हैज जो है वो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है। और हैविंग जैसे होता है ना कि मैं पानी पी रहा हूं तो I am having water, तो हैविंग मतलब कुछ खाने पीने के सेंस में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वहां पे have main verb होता है और ये परफेक्ट टेंस में लिखा है तो हैज हैड बोल दिया हमने, ठीक। तो यानी कि वह व्यक्ति जो है वो थोड़ा सा ना नॉइजी हो जाता है, अनकंट्रोलेबल हो जाता है जब वो व्यक्ति थोड़ी सी शराब पी लेता है तो, ठीक है। तो ऑब्स्ट्रीपरस का मतलब हो जाता है noisy and difficult to control, ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही डिफिकल्ट टू कंट्रोल होता है और नॉइजी होता है साथ ही साथ। सिनोनिम हो जाते हैं ब्लेटेंट है, कैटावॉलिंग है, क्लैमेंट है, क्लैमरस है, स्क्वॉकिंग है एंड वोसिफेरेंट है, ठीक है। लड़ाकू झगड़ालू किस्म का हो जाता है when he gets थोड़ा सा नॉइजी उस सेंस में। पेकस मतलब हो जाता है कैटल, ठीक है, एंड पेक्यून, पेक्यूनियस मतलब जो है आपका मनी भी होता है, ठीक। ओयूएस मतलब फुल ऑफ। अब इम मतलब नॉट और पेक्यून मतलब हो जाएगा मनी, तो इम्पेक्यूनियस मतलब हो जाता है हैविंग लिटिल और नो मनी, जिसके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा गरीब। इम्पेक्यूनियस, इम्पावरिस्ड, ये हमने पढ़े थे पिछले वीडियोस में ये सारे शब्द। तो कैसा व्यक्ति है? बेगार्ड है, बेगरली है, ब्रोक है, ठीक है। डेस्टिट्यूट हमने पढ़ा था, डर्ट पुअर बहुत गरीब है, डाउन एंड आउट है, फेमाइज्ड है, हार्ड अप है, इम्पावरिज्ड है, इंडिगेंट है एंड नीडी है। ये सारे सिनोनिम्स हमने पिछले video में पढ़े थे। एंटोनिम्स में आप पढ़ सकते हो एफ्लुएंट है, डीप पॉकेटेड है, मतलब ही हैज डीप पॉकेट, बहुत पैसा है, फैट, फैट कैट है, ठीक है, मनीड है, बहुत पैसा है, ऑपुलेंट है, रिच है, सिल्क स्टॉकिंग है एंड वेल्दी है, बहुत धनाढ्य के सेंस में आ जाता है इम्पेक्यूनियस, ठीक है। सो इम्पेक्यूनियस का मतलब हो गया हैविंग लिटिल और नो मनी, जिसके पास थोड़ा और बिल्कुल भी पैसा नहीं है, दैट इज कॉल्ड इम्पेक्यूनियस, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं आपका, ही इज इम्पेक्यूनियस, ये कर लिया हमने, does not know anyone who can lend money, ठीक है, उसके पास पैसा नहीं है। अगला है पेक्यूनरी। अब सेम वर्ड आ जाएगा पेक्यूनरी, पेक्यून मतलब मना है, तो पेक्यूनरी मतलब हो जाता है relating to, connected to with money, ठीक है, मनी से रिलेटेड हो जाता है। अब ये रूट वर्ड का फायदा है, आपको पेक्यून का मतलब पता है, इसका मतलब है मनी, तो पेक्यूनरी मतलब something which is related to money, dollars. तो he was trying to get a pecuniary advantage for himself, यानी वो चाह रहा था उसे कुछ फाइनेंशियल एडवांटेज हो जाए। तो next time when you next time when you want to use that कि उसको कुछ फाइनेंशियल बेनिफिट हो जाए, आप कह सकते हो पेक्यूनरी बेनिफिट हो जाए, ठीक है। Next time when you have to say that he was he was here because he wanted some he wanted some financial benefit, तो आप बोल सकते हो he wanted some pecuniary benefit, ठीक है, ध्यान रखेंगे पेक्यूनरी बेनिफिट, ठीक, पेक्यूनरी एडवांटेज मतलब कुछ पैसे की बात होना, ध्यान रखेंगे। इंपॉर्टेंट है शिवल, शिवल मतलब हो जाता है हॉर्स, ठीक है, ओयूएस मतलब फुल ऑफ। इसके अलावा when you are talking about horse, इसका मतलब मैनरिज्म से भी होता है। तो the word is chivalrous and इसका मतलब है व्यक्तियों के लिए ऑफ मेन, ऐसे मेन जो बहुत ही पोलाइट हैं, काइंड हैं, बिहेविंग हैं, with honour specially towards women, like this man. जब ये लेडी बैठने जा रही है तो उसके लिए चेयर खींच रहा है और अच्छे से बैठा रहा है, तो दैट इज शिवेलरस एटीट्यूड। बहुत ही अच्छे मेन जो बहुत ही काइंड हैं, बहुत वेल uh, बिहेविंग हैं महिलाओं के साथ में, दैट इज शिवेलरस कहा जाएगा। सिनोनिम हो जाएगा big, elevated, gallant, great hearted और high minded, lofty, magnanimous, natural, noble, sublime, ठीक है। Base, debased, degenerated, degraded, ignoble, low, ये एंटोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना है शिवल, शिवल का मतलब मैनरिज्म से भी है, तो शिवलरस मतलब फुल ऑफ मैनर्स भी हो जाता है, ठीक है। अब कैवलकेड, कैवल मतलब आपको पता है आपका हॉर्स, तो कैवलकेड हो जाएगा line of line of people on horses in vehicles forming part of a ceremony. जैसे आप 26 जनवरी पे देखते हो, इसमें ऊंट लग गए हैं, ऊंट की जगह पे आप देखते हो ना इस तरीके से घोड़े निकलते हैं 26 जनवरी पे। अभी 26 जनवरी जब आप ये video देख रहे हो तो हो सकता है 26 जनवरी आ गई हो या आने वाली हो। तो कैवलकेड का मतलब हो जहाँ पे घोड़े जो हैं एक सेरेमनी में एक लाइन से निकलते हैं, दैट इज कैवलकेड कहते हैं। अगर आपने कभी डीडी न्यूज वगैरह की इंग्लिश में कमेंट्री सुनी होगी 26 जनवरी की परेड की, तो आप ध्यान से सुने होंगे, कैवलकेड ही बोलते हैं। So armada, caravan, fleet, line, motorcade, train. A cavalcade process through town, ठीक है।
Through, uh, process through town, not through, through town, ठीक है। सो कैवलकेड हॉर्सेस की लाइन जो सेरेमनी वगैरह में निकलती है। कैवेलियर, कैवेलियर मतलब हो जाता है somebody who is not caring enough about something important or about the feelings of other people, ठीक है। Somebody who is very arrogant, very contemptuous, very escort, gentleman, haughty, horseman, insolent, knight. देखिए बेसिकली कैवल से आया है शब्द, इसका मतलब है हॉर्स, करेक्ट। कैवेलियर, अब देखो इसका सिनोनिम्स में इसका मीनिंग क्या है, हॉर्समैन भी है। अब देखो मैंने कहा ना कि एक वर्ड जो है ग्रो करता है धीरे धीरे, एक वर्ड जो होता है वो ग्रो करता है, मतलब पहले उसका मीनिंग एक निकला कैवेलियर मतलब जो घोड़ा चला रहा है, करेक्ट, ये तो मीनिंग हो गया। लेकिन अब हो सकता है कि ऐसे व्यक्ति जो ना घोड़ा चलाते हों वो शायद बड़ी ऐसे व्यक्ति निकल के उभर के सामने आए हों जो नॉट केयरिंग होते हों अबाउट किसी भी चीज के बारे में और अपनी दूसरों की फीलिंग्स के बारे में नहीं सोचते हों। इस वजह से फिर कैवेलियर का यह भी अर्थ बन गया कि कैवेलियर मतलब हो गया ऐसे लोग जो दूसरों की भावनाओं की कद्र नहीं करते हैं, जो दूसरों की भावनाओं की कद्र नहीं करते हैं, ये भी इसका अर्थ निकल के आ जाता है। समझ में आया? ठीक है। सो कैवेलियर मतलब ऐसे व्यक्ति जो दूसरों की भावनाओं की कद्र नहीं करें, किसी इंपॉर्टेंट चीज के बारे में सोचे नहीं, साथ ही साथ दूसरों की फीलिंग्स की भी कद्र नहीं करते हैं, ठीक है। बाकी हॉर्समैन ये भी इसका अर्थ है। The club's owner showed a cavalier attitude to, to the licensing laws, मतलब वो बिल्कुल भी केयर नहीं कर रहा था लाइसेंसिंग लॉज के बारे में। Antonym humble, lowly, modest, unarrogant, unpretentious हो जाता है, ठीक है। Cavalry जो इस तरीके से 26 जनवरी की परेड निकल रही है, क्या कैवलकेड भी है, और Cavalry क्या है, ऐसी सेना जो घोड़े पे चलती है, that is cavalry. The part of the army that fought on horses, the part of modern army that uses armoured vehicles. उसे अब अब देखो अब तो घोड़े तो बचे नहीं, तो आर्मर्ड व्हीकल्स यूज करते हैं, उसे Cavalry कहा जाने लगा है मॉडर्न टाइम्स में। बट पहले जो घोड़े पे जो सेना रहती थी उसे Cavalry कहते थे, ठीक है। तो ध्यान रखना है, Cavalry मतलब the part of army that fought on horses, ठीक है, क्लियर। शिवलरी, अब देखो शिवलरी मतलब मैंने आपको क्या बताया, एक अर्थ घोड़े से भी है, एक अर्थ आपका मैनरिज्म से भी है। तो शिवलरी मतलब क्या हो जाएगा, शिवलरस पता है आपको, polite kind, chivalry polite kind and kind behaviour that shows a sense of honour specially by men towards women. तो सेम इसका अर्थ हो जाता है, he was admired for his chivalry, ठीक है। अब इसके अलावा होता है chivalric characteristics of the time of chivalry and knighthood in the middle ages, तो उसे शिवलरिक कह देंगे, ठीक है। तो basically the amount of state necessary for knighthood was not regulated by any chivalric institution, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपका शिवलरिक जो है आपका characteristics ऑफ नाइट, घोड़े से ही जुड़ा ये शब्द आपका हो जाता है, ठीक है, क्लियर है, ध्यान रखेंगे। शिवलरी मतलब हो जाता है आपका नाइट मैन से ही जुड़ा हुआ शब्द है, जो ये जो नाइट होता था ना, आपने जैसे वो देखी हो जीओटी देखा हो तो उसमें इस तरीके के घोड़े पे जो व्यक्ति चल रही है नाइट कहते थे, नाइट की उपाधि होती थी ब्रिटिश आर्मी वगैरह में। तो characteristics ऑफ द शिवेलरी, उसी शिवेलरी से रिलेटेड हो गया कि characteristic of the time of chivalry and knighthood in the middle age. Middle ages में जो नाइटहुड लेने के लिए जो कैरेक्टरिस्टिक्स आवश्यक थी उन्हें शिवेलरी कहा गया। The amount of estate necessary for knighthood was not regulated by any chivalric institution. अगला है इक्वस। तो इक्वस हम लोगों ने पहले भी पढ़ा था, equus, equine, porcine, canine, feline, porcine, leonine, आपका पिसाइन, उर्साइन, ये सारे पढ़ रखे हैं हमने। तो इक्वाइन हो जाता है कनेक्टेड टू हॉर्सेस, इक्वेस्ट्रियन हो जाता है ऐसे जो व्यक्ति जो घोड़ा चलाते हैं, और इक्वेस्ट्रियनी हो जाएगा एक महिला के लिए जो व्यक्ति महिला घोड़ा चलाती है। He has a long equine face, मतलब घोड़े जैसा फेस है। अगला है नोसियो, मतलब होता है इंजर, ओयूएस मतलब फुल ऑफ। वर्ड बना इन ऑकस, ध्यान देना है, इन मतलब नॉट, नोकस मतलब इंजरी, ठीक है। तो नॉट इंजरी मतलब not intended to like और लाइकली टू ऑफेंड और अपसेट एनीवन, मतलब कुछ ऐसा जिससे किसी को नुकसान पहुंचाने की, किसी को अपसेट करने की, किसी को ऑफेंड करने का इंटेंशन ना हो, उसे इनोकस कहा जाएगा। सिनोनिम एनोडिनी, बिनाइन, हार्मलेस और हर्टलेस हो जाता है। इनोसेंट, इनऑफेंसिव हो जाता है। Adverse, bad, baleful, baneful, damaging, dangerous, deleterious, detrimental and evil के एंटोनिम हो जाते हैं। तो hot climate enervates people who are not used to it, ये पुराना एग्जांपल है, ये हटा दीजिए। बट इनोकस ध्यान रखना है, कुछ ऐसा which is not intended और लाइकली टू हार्म और ऑफेंड समबडी, तो उसे कहते हैं इनोकस। इंपॉर्टेंट है, कैसे याद रखना है, इन मतलब नॉट, नॉकस मतलब इंजरी, ऐसी चीज जो किसी को नुकसान ना पहुंचाए, मतलब हार्मलेस हो। इनोसेंट, जैसे मुन्नी का फेस, ये क्या है, इनोसेंट फेस है। अ पर्सन जो बहुत ही इनोसेंट है, इन मतलब नॉट, नॉकस मतलब इंजरी, जो बिल्कुल इनोसेंट है, यानी कि किसी का बुरा नहीं चाहता, बहुत ही आसान है पर्सन इन्वॉल्व। मतलब मान लीजिए कोई केस हुआ, उसमें कोई व्यक्ति फंस रहा है, तो आप कह रहे हो नहीं ही इज इनोसेंट, मतलब उसका उसमें कोई रोल नहीं है, वो बिल्कुल भोला वाला व्यक्ति है, वो बिल्कुल शांत व्यक्ति है, उसकी कोई गलती नहीं है। इम्पेकेबल, प्योर, सिनलेस, व्हाइट हो जाएगा, इम्प्योर, पेकेंट, सिनफुल और सिनिंग एंटोनिम हो जाएंगे। She was found innocent of any crime, उसे किसी भी क्राइम का दोषी नहीं पाया गया। तो इनोसेंट भोला भाला ध्यान रखना है। अगला वर्ड आ जाता है Noxious. अब देखो Noxious मतलब क्या है, इंजरी, ओयूएस मतलब फुल ऑफ समथिंग जो कि पॉइजनस है, जो कि हार्मफुल है, ठीक है। समथिंग जो कि पॉइजनस है, जो कि हार्मफुल है, वो क्या है, Noxious है, ठीक है। सो इनसेल्यूब्रियस, सिनोनिम्स इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। Noisome, sickly, unhealthful, unhealthy, unwholesome.
Antonym healthful, healthy हो जाएगा। We must trace the source of these noxious gases. इन हार्मफुल गैसेस का सोर्स हमें पता लगाना चाहिए। तो Noxious मतलब हो जाता है पॉइजनस और हार्मफुल, कुछ ऐसा जो बहुत पॉइजनस है, बहुत हार्मफुल है, that is called noxious. Clear है? सो Noxious का मतलब हो गया पॉइजनस और हार्मफुल। नॉक, अब नोकोस रूट वर्ड ध्यान, नॉशियस रूट वर्ड ध्यान रखेंगे जिसका मतलब है इंजरी। बिबो मतलब हो जाता है टू ड्रिंक और ओयूएस मतलब फुल ऑफ। वर्ड बना बिबुलस। बिबुलस मतलब हो गया liking to drink too much alcohol. He is bibulous person, मतलब जो बहुत अधिक शराब पीता है। बिबुलस मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो बहुत अधिक शराब पीता है। He is absorbent, he is spongy, he is thirsty. Antonym हो जाएगा non absorbent. He was a fine old man but with a bibulous eye, costumed to represent Cramer Cranmer walking to the tower. So bibulous eye मतलब शराबियों जैसी आंख, ठीक है, जो शराब पीता है उसे बिबुलस कहेंगे। बिब मतलब ड्रिंक, बिबुलस हो गया जो बहुत ज्यादा शराब पीता है, ठीक। Imbibe, अब बिब मतलब ड्रिंक, अब्सॉर्ब कर लेना कुछ, तो इम मतलब अंदर, तो Imbibe कर लेना। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आप लोग इन कंसेप्ट को Imbibe कर रहे हो। एक, एक टेक स्टार्टअप भी है जिसका नाम Imbibe है, मतलब वो एडटेक ही है, मतलब पढ़ाने से रिलेटेड हो गया। So to drink something specially alcohol और to receive and understand ideas and information. दो अर्थ हैं, एक अर्थ तो किसी चीज को पीना भी है, स्पेशली शराब। दूसरा Imbibe का अर्थ है जैसे आप पढ़ रहे हैं तो आप Imbibe कर रहे हैं, इन इस ज्ञानवर्धक ज्ञान को अपने अंदर समाहित कर रहे हैं, अब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहे हैं, दैट इज Imbibe हो जाता है, ठीक है। तो अब्जॉर्ब करना, एसिमिलेट करना, draw, drink, soak up, sop up सब हो जाएगा। I could never bear to imbibe, ठीक है। सो Imbibe मतलब ड्रिंक करना है, साथ ही साथ समझना या समाहित करने के सेंस में भी आ जाता है। बिब आपको पता है बच्चों की ये जो होती है इसे बिब कहते हैं, ठीक है। क्यों बच्चे कुछ खाते पीते हैं तो फैला लेते हैं, तो इसलिए बिब लगाई जाती है। तो piece of cloth plastic that you fasten around baby's neck, तो उसे भी बिब कहते हैं, ये तो पता ही होगा, ठीक। इसके अलावा बिब मतलब हो जाता है अगर वर्ब, ये तो था बिब नाउन देखो, ठीक है, और बिब जब वर्ब होता है तो इसका अर्थ हो जाता है आपका ड्रिंक मॉडरेटली बट रेगुलरली, ठीक है, मतलब आप रेगुलर ड्रिंक करते हो बट बहुत ज्यादा नहीं पीते हो। तो booze, drink, guzzle, liquor up, lush up, soak, tipple हो जाएगा। गजल से गजलर बनता है, मतलब जो बहुत अधिक शराब पीता है, ठीक है। टिपल होता है, इसी से टिपस्टर बनता है, मतलब जो शराब शराबी को टिपस्टर भी कह सकते हो आप, ठीक है। The old profession has been known to bib on occasion, ठीक है। The old professor has been known to bib on occasion, मतलब ओल्ड प्रोफेसर को जाना जाता है that he bibs on occasion, बहुत ही ओकेजनली ड्रिंकर है।
कैडो मतलब होता है टू फॉल, गिरना, ओयूएस मतलब full of. Cadaverous eye, cadaverous eyes मतलब होता है निस्तेज आंखें, मतलब कैड मतलब गिरना, तो गिर रही हैं। एक्सट्रीमली पेल, बहुत अधिक पीली हैं, थिन है एंड लुकिंग इल है, दुबली पतली है, बहुत बीमार दिख रही है, तो उस सेंस में आएगा extremely pale, thin and looking. Cadaverous eyes मतलब होता है निस्तेज आंखें, कैड मतलब होगा फुल ऑफ, <clears throat> बहुत ज्यादा जिसमें दुबला पतला हो, थिन हो, ठीक है। सिनोनिम हो जाएगा एशन, एशी है, बैलेंस, ब्लैंच्ड है, डॉई है, लिविड है, ल्यूरिड है, मीली है, पेल है। तो ब्लूमिंग है, फ्लोरिड है, flush, full blooded, glowing, red, nosy, बिल्कुल फुल ऑफ एनर्जी है उसे कह देंगे आप। I saw cadaverous face appear at a small window. So cadaverous face मतलब होता है बहुत ही मरगिल्ला सा, जिसमें बिल्कुल जान नहीं बची है। कैडवर वर्ड होता है बेसिकली कैडवर, कैडवर होता है डेड बॉडी के लिए, ऐसी डेड बॉडी जिसपे मेडिकल स्टूडेंट्स पढ़ाई करते हैं उसे कैडवर कहते हैं, मेडिकल टर्म्स में कैडवर कहते हैं, जिसपे वो लोग पढ़ाई करते हैं, चीरफाड़ करते हैं। तो कैडेवरस उसी से बनता है। कैडेवरस मतलब बिल्कुल मुर्दे जैसा चेहरा हो रखा है, मुर्दे जैसा आंखें हो रखी हैं, ठीक है। तो यही है मेडिकल स्टूडेंट्स जैसे कि इस पूरे शरीर पे स्टडी कर रहे हैं, तो ये क्या कैडवर है, डेड ह्यूमन बॉडी जिसपे वो लोग स्टडी करते हैं, that is. तो कैरकास हो जाता है आपका एनिमल डेड बॉडी, स्कोप हो जाएगा, कॉर्पस हो जाता है, कोर्स हो जाता है, ठीक है। A new study claims to have found that elusive spot in the cadaver of an 83 old woman. Decadent, D मतलब डाउन, Decadent मतलब नीचे गिर रहा है। तो having or showing low standards, especially moral ones, and an interest only in pleasure and rather than and fun rather than serious things. So decadent मतलब डी मतलब डाउन, कैड मतलब गिरना, नीचे की तरफ कुछ गिर रहा है, यानी कि मॉरल इन स्टैंडर्ड्स जो हैं वो नीचे गिर रहे हैं किसी के, ठीक है। सो डिकेड हो जाएगा, डिके मतलब बहुत डिजेनरेट होना, डिके होना, नीचे की तरफ गिरना, एफेक्ट होना, ओवर राइप हो जाना, वॉश्ड अप हो जाना। So there was something very decadent about filling ourselves in so much rich food, ठीक है। यानी कि ये काफी काफी इट वाज वेरी मतलब मॉरली डिक्लाइनिंग, ठीक है। तो डिकेडेंट मतलब डाउन और कैड मतलब गिरना, नीचे की तरफ गिरना, मॉरलिटी वगैरह किसी भी चीज को नीचे की तरफ गिरना। डोलियो मतलब होता है टू सफर और ग्रीव, और ओयूएस मतलब फुल ऑफ। तो इसको याद रखने का सिंपल तरीका है, डोलो आप कब खाते हो? जब आप सफर करते हो या परेशान होते हो या बीमार होते हो, तो डोलो तभी खाते हो। डोल मतलब सफर और ग्रीफ, फुल ऑफ हो गया। तो डोलोरस, डोलोरस मतलब हो जाता है फीलिंग और showing that you are very sad, कुछ ऐसे दिखाना कि आप बहुत ही दुखी हैं, ठीक है। तो एकिंग मतलब पेन हो जाता है, एगोनाइज्ड परेशान, एंग्विस्ड भी परेशान, बिमोनिंग परेशान, bewailing, bewailing, bitter, imploring and doleful. Antonym हो जाता है happy, jolly, merry, bright, glad and sunny, joyful. तो he with his eyes fixed on the embers had sunk back into the dolorous past. तो डोलोरस मतलब जिसमें आपको परेशानी हो, दुख हो, परेशानी हो, ठीक है। Dolor मतलब सॉरो, ग्रीफ के सेंस में आएगा, sadness, sorrow, unhappiness, dejection, regret, depression. Antonym खुशी के सेंस में आए, जुबिलेशन हो जाए, triumph, exultation, rejoicing, happiness. But the dolour of my mind was surpassed by the discomfort of my body. Next है डोलफुल मतलब वेरी सैड, बहुत दुखी होना, जो हमने अभी पढ़ा डोलफुल, ठीक है। अब है कंडोल। कंडोलेंस हो जाती है, किसी की मृत्यु होती थी तो कॉलेज में कंडोलेंस हो जाती, शोक सभा, शोक हो जाता था, तो उसके बाद फिर पढ़ाई नहीं होती। तो कंडोल करना मतलब कौन मतलब टुगेदर, कौन मतलब होता है टुगेदर हमेशा, डोल मतलब सफर, तो कंडोल करना मतलब सिंपथी प्रकट करना, किसी की मृत्यु पर कंडोलेंस दिखाना, शोक प्रकट करना, ठीक है। Express one sympathetic grief on the occasion of someone's death, किसी की डेथ होने पर सहानुभूति प्रकट करना, कंडोलेंस देना, आप श्रद्धांजलि अर्पित करना, ठीक है। We condole with him on his loss. Miser मतलब होता है रेच्ड, अभागा, और कॉन मतलब टुगेदर, तो कॉन मतलब टुगेदर, कॉमिशरेट बनना, कॉमिसरेट मतलब हो गया साथ में आप किसी के सिंपथाइज कर रहे हो, to show somebody sympathy when they are upset और डिसअपॉइंटेड अबाउट समथिंग। कोई व्यक्ति जो किसी चीज के बारे में परेशान है उसको साथ में सिंपथाइज करना, उसको सहानुभूति देना। She commiserated with the losers on their defeat, ठीक है। So this is it for this video and इसके बाद से हमारी आपकी Word Power Made Easy पूरी खत्म हो जाती है, ठीक है। तो एक बारी जरा रिवीजन कर लेते हैं और उसके बाद इस सेशन को वाइंड अप करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये प्लेलिस्ट है, इन्हें आप देख सकते हो, और आप ये मॉक टेस्ट है, इन्हें भी देख सकते हो, हमारे बैचेस को भी आप ज्वाइन कर सकते हो। पहला वर्ड हमने पढ़ा आपका ऑब्सिक्यूअस। ऑब्सिक्यूअस मतलब होता है trying too hard to please somebody who is very important. इसके बाद में आ जाता है Obsequies, मतलब होता है सेरेमनीज एट समबडीज फ्यूनरल। इसके बाद में हमारा शब्द है आपका सबसीक्वेंट, मतलब एक के बाद एक जो इवेंट्स होते हैं, और Sequel होता है जैसे मूवी का पार्ट वन पार्ट टू आ जाता है उसे कहते हैं। सीक्वेंस होता है, सीक्वेंस में कुछ बताना, इसमें कुछ नहीं था। क्वेरलस लड़ाकू झगड़ालू, आपका सुपरशिलियस हॉटी घमंडी एरोगेंट हो जाता है। ऑब्स्टिपरस मतलब जो बहुत शोर गुल हल्ला गुल्ला मचाए, और इम्पेक्यूनियस बहुत गरीब के सेंस में, इम्पेक्यूनियस गरीबी के सेंस में ही आ जाता है। इसके बाद पेक्यूनरी रिलेटेड टू मनी हो जाएगा। शिवलरस होता है बहुत ही अच्छा पोलाइट काइंड मैन। कैवलकेड होता है जो हॉर्सेस की पूरी सेरेमनी वगैरह में निकलते हैं। कैवेलियर जो लोगों की भावनाओं के बारे में नहीं कदर करता है, किसी भी चीज के बारे में कदर नहीं करता। Cavalry वो सेना जो घोड़ों पे चलती है। शिवलरी बहुत अच्छा attitude, polite kind and chivalry उसी से रिलेटेड आ जाता है। इक्वाइन घोड़ों से रिलेटेड, इक्वेस्टेरियन जो घोड़ा चलाता है, इक्वेस्टेरियन की स्पेलिंग अगर डबल एन ही लग जाएगा तो वुमेन हो जाती है जो घोड़ा चलाती है। इनोकस मतलब जो किसी को हार्मफुल ना हो, किसी के लिए बुरा ना लगे, ऑफेंसिव ना हो, उसे कहते हैं। इसके अलावा इनोसेंट भोला भाला होता है आपका, Noxious हार्मफुल हो जाता है, बिबुलस होता है जो व्यक्ति शराब पीता है, ड्रिंकर होता है। इसके अलावा Imbibe करना, आ, समाहित करना किसी नॉलेज वगैरह को। बिब आपको पता है जो नाउन होता है, मतलब जो ये लगाई जाती है, और बिब का मतलब शराब पीना भी होता है। इसके बाद में आ जाता है हमारा कैडेवरस, मतलब जो होता है looking like a dead body, और उस सेंस में आएगा। और इसके अलावा Cadaver जो डेड बॉडी है ही उसको बता दिया। Decadent मॉरल वैल्यूज का डिके होना, ठीक है। डोलरस होता है जो आपका feeling showing very that you are very sad. और डोलफुल, Dolor मतलब सॉरो ग्रीफ हो जाएगा, डोलफुल भी मतलब वेरी सैड होने के सेंस में ही आता है। कंडोल करना मतलब सांत्वना देना किसी के डेथ वगैरह पे, सिंपथाइज करना। कॉमिशरेट मतलब भी होता है सिंपथाइज करना, ठीक है। तो this is it for this video and I hope हमने इस पूरी प्लेलिस्ट में इस पूरी किताब को कवर कर लिया है। आशा करता हूं आप लोगों ने साथ में किताब पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी है तो फिर भी एक बारी खरीद के पढ़ो, काफी कुछ आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। हमने इसमें सेशन वन से लेके 46 तक के सारे सेशंस कवर कर लिए हैं और साथ ही साथ हम इसमें आ, कवर कर लिए हैं और जितनी भी चीजें इसमें इंपॉर्टेंट थी वो हमने कवर कर ली हैं। इसके बाद इस किताब में पीछे vocabulary भी दी गई है, तो यदि आप चाहें तो आप वो vocabulary भी याद कर सकते हैं। That would be very helpful to you, बहुत हेल्प करेगी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स उसमें दिए गए हैं और सारे रूट वर्ड से उसमें उन्होंने बता दिए हैं, तो इसलिए वो किताब काफी अच्छी हो जाती है उस सेंस में भी। तो आप लोग अगर आप पढ़ना चाहें तो आप किताब से वो पार्ट भी पढ़ सकते हैं। बाकी 41 से लेकर 46 तक के सारे पार्ट हमने अच्छे से कवर कर लिए हैं और आशा करता हूं आप लोगों को इससे कुछ मदद मिली होगी, ठीक है। तो इस प्रकार ये पूरी सीरीज हमारी खत्म होती है और ये वाली कथा भी हमारी यहीं से खत्म होती है, तो इसको यहीं तक रखते हैं। अब हम मिलेंगे नई सीरीज में नए वीडियोस में, तब तक के लिए good bye, take care and have a great day ahead. जो लोगों का सवाल ये है कि क्या इतना इनफ है, नहीं इनफ नहीं है। इसके बाद जो न्यू vocabulary सीरीज हमने अपने कोर्स में करवाई है वो जरूर देखिए, उससे बहुत आपकी मदद होगी, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a great day. Thank you so much, bye bye.